नमस्कार, आज हम बात करेंगे तीन विशेष नाड़ियों के बारे में, ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना के बारे में, और खासकर बात करेंगे सुषुम्ना के बारे में कि कैसे इस नाड़ी को जागृत करके आप जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। फिर वह सफलता चाहे सांसारिक हो या आध्यात्मिक हो, चाहे आप धन, दौलत, यश, मान, पद, प्रतिष्ठा पाना चाहते हो या आप अपना आत्मिक विकास करना चाहते हो, सब प्रकार का विकास आप सुषुम्ना नाड़ी के जागरण से संभव कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे इन तीन नाड़ियों के विज्ञान के बारे में कि कैसे ये नाड़ियां हमारे शरीर में कार्य करती हैं। आपको मालूम है, आप इस अस्तित्व में जहां भी देखेंगे आपको एक चीज कॉमन नजर आएगी, चाहे प्रकृति में देखें, शरीर में देखें, मन में देखें, हर जगह आपको एक चीज कॉमन नजर आएगी और वह चीज है द्वैत, ड्यूलिटी, यानी कि दुई, जोड़ा। हर चीज आपको दो में नजर आएगी। जैसे कि उदाहरण के लिए अंधकार और प्रकाश, स्त्री और पुरुष, दिन और रात, निगेटिव और पॉजिटिव। अब यही द्वैत आप अपने अंदर भी देख सकते हैं, ना केवल बाहर प्रकृति में बल्कि हमारी बीइंग के अंदर भी यह द्वैत मौजूद है। और वह द्वैत है चित्त शक्ति और प्राण शक्ति के रूप में, शरीर और मन के रूप में। हमारा जो चित्त है वो ईड़ा नाड़ी के कारण और जो प्राण है वो पिंगला नाड़ी के कारण संचालित है, यानी कि ईड़ा पिंगला, ये द्वैत हमारे अंदर भी मौजूद है। अब बात करते हैं कि ईड़ा पिंगला क्या है। हमारी नाक के जो दो छिद्र हैं, जिसमें हमारा जो दायां स्वर है, यानी कि जो हमारी नाक का दायां स्वर है, राइट नॉस्ट्रिल है, जो दायां नथुना है, उसमें जब श्वास खुलकर चलती है तो हम बोलते हैं हमारी पिंगला नाड़ी चल रही है। और जब हमारा बायां स्वर खुलकर चलता है तो हम कहते हैं कि हमारी ईड़ा नाड़ी चल रही है। और जब हमारे नाक के दोनों स्वर खुलकर चलते हैं, यानी कि नाक से दोनों तरफ से खुलकर सांस आ जा रही हो, तो हम कहते हैं कि हमारी सुषुम्ना नाड़ी चल रही है। तो हमारी हर एक घंटे में ईड़ा और पिंगला नाड़ी बारी-बारी से बदलती रहती है। कभी ईड़ा नाड़ी चलती है तो कभी पिंगला नाड़ी चलती है। और एवरेज मुख्यतः यह एक घंटे के लिए एक नाड़ी चलती है। लेकिन जब ईड़ा और पिंगला नाड़ी बदलती है तो बीच में, दोनों के बीच में दो से लेके पांच मिनट तक सुषुम्ना नाड़ी भी चलती है, यानी कि तब हमारी नाक के दोनों स्वर खुल के चल रहे होते हैं। थोड़ा सा और समझते हैं इस ईड़ा और पिंगला के बारे में। हमारी जो ईड़ा नाड़ी है यह हमारी एनर्जी का नेगेटिव पोल है और जो पिंगला नाड़ी है वो हमारी एनर्जी का पॉजिटिव पोल है। ईड़ा हमारी लुनार फोर्स यानी कि चंद्रमा की शक्ति है और पिंगला हमारी सोलार फोर्स यानी सूर्य की शक्ति है। ईड़ा क्योंकि चंद्रमा की शीतलता इसके अंदर है तो इसकी तासीर ठंडी है। पिंगला क्योंकि इसके अंदर सूर्य की गर्माहट है तो ये एक गर्म नाड़ी है। ईड़ा से हमारी मानसिक शक्तियां संचालित होती हैं और पिंगला से हमारी शारीरिक शक्तियां संचालित होती हैं। ईड़ा हमारी तब ज्यादा एक्टिवेट रहती है जब हम आराम कर रहे होते हैं, विश्राम कर रहे होते हैं, और पिंगला हमारी तब ज्यादा एक्टिवेट रहती है जब हम क्रियाशील होते हैं, एक्टिव होते हैं। ईड़ा नाड़ी हमारी रात के समय ज्यादा सक्रिय रहती है और पिंगला नाड़ी हमारी दिन के समय में ज्यादा सक्रिय रहती है। अब ये जो ईड़ा और पिंगला, ये जो दो शक्तियां हमारे अंदर हैं, जब ये दो विरोधी शक्तियां आपस में संतुलित हो जाती हैं, बैलेंस हो जाती हैं, तो एक तीसरी शक्ति का जन्म होता है और उस तीसरी शक्ति का नाम है सुषुम्ना शक्ति। उदाहरण के लिए जैसे आप माचिस की तीली को माचिस पर रगड़ते हैं तो क्या होता है, अग्नि पैदा होती है। ऐसे ही जब आप पॉजिटिव और नेगेटिव करंट को, दो विद्युत की विपरीत धाराओं को एक साथ लेके आए आती हैं तो आप उस विरोध की विद्युत की जो दो धाराएं आपस में मिलती हैं और उससे जो शक्ति पैदा होती है, उस शक्ति से आप भारी से भारी मशीनें भी चला सकती हैं। तो ठीक इसी प्रकार जब शरीर और मन की ताकत को यानी ईड़ा और पिंगला को जब हम संतुलित कर देते हैं तो तीसरी शक्ति यानी सुषुम्ना की शक्ति जागृत होती है। और जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही कहा कि ईड़ा यानी कि हमारी जो चित्त शक्ति है, जो मन की शक्ति है, और पिंगला जो हमारी प्राण की शक्ति है यानी कि शरीर की शक्ति है, ऐसे ही इन दो शक्तियों के मिलन से जो तीसरी शक्ति पैदा होती है सुषुम्ना शक्ति, वो हमारी आत्म शक्ति है। आप इन तीनों ऊर्जाओं को इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि ईड़ा हमारी जो बॉडी की एनर्जी है उसका नेगेटिव चार्ज है और पिंगला उस शक्ति का पॉजिटिव चार्ज है और सुषुम्ना हमारी उस एनर्जी का न्यूट्रल चार्ज है। और ईड़ा हमारी मानसिक ऊर्जा है, पिंगला हमारी शारीरिक ऊर्जा है और सुषुम्ना कॉस्मिक ऊर्जा है। तो हमारी जो शारीरिक और मानसिक ऊर्जा है यानी कि जो ईड़ा और पिंगला की जो ऊर्जा है वो तो सीमित है, लेकिन जो कॉस्मिक ऊर्जा है वो असीमित है। तभी तो हम रात को थक जाते हैं और सो जाते हैं, क्योंकि हमारी ईड़ा पिंगला की जो एनर्जी है वो चूक जाती है, उसकी लिमिटेशन है। लेकिन जो हमारी सुषुम्ना की जो एनर्जी है वो कभी नहीं चुकती है, लेकिन हम उसको उतना एक्टिवेट नहीं करते हैं।
इसके अलावा जो हमारी ईड़ा और पिंगला नाड़ी है वो हमारे दाएं और बाएं ब्रेन को एक्टिव रखती है, उनको संचालित करती है। लेकिन जो सुषुम्ना की जो शक्ति है वो पूरे ब्रेन को एक साथ एक्टिव रखती है। और जो हमारी सुषुम्ना की जो शक्ति है वो हमारी सभी कर्मेंद्रियों को, सभी शारीरिक अंगों को, सभी मानसिक और शारीरिक शक्तियों को एक साथ संभाल सकती है, उनको एक साथ एनर्जी अपना दे सकती है। और सुषुम्ना नाड़ी का एक ये भी कार्य है कि जब हमारी कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है तो वह सुषुम्ना नाड़ी के भीतर से ही ऊपर की ओर प्रवाहमान होती है। यानी कि सुषुम्ना नाड़ी को एक प्रकार का राजपथ भी बोला जाता है कि जब हमारी कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है तो सुषुम्ना नाड़ी के राजपथ पर हमारी कुंडलिनी शक्ति सीधा ऊपर की ओर आज्ञा चक्र तक पहुंचती है। हालांकि हमारी ईड़ा और पिंगला दोनों नाड़ियां हमारी मूलाधार चक्र से ही जागृत होती हैं, और लेकिन जब हमारी ईड़ा और पिंगला नाड़ी जो सुषमा हमारे मूलाधार चक्र से जब चलती हैं वो दाएं बाएं कर्व लेते हुए चलती हैं। लेकिन जब सुषुम्ना नाड़ी जब हमारी जागृत होती है तो यह हमारी जो नाड़ी है यह बिल्कुल सीधा ऊपर की ओर जाती है, दाएं बाएं नहीं जाती है। अब हम बात करते हैं कि यह तीन नाड़ियां किस प्रकार आपके धन प्राप्ति के लिए, आपके व्यवसाय के लिए अथवा आपके जीवन में सफलता के लिए आपके साथ जुड़ी हुई हैं। इन तीन नाड़ियों से आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस तरह से पैसा कमाना है। तो सबसे पहले पिंगला नाड़ी, यानी कि यदि सूर्य नाड़ी अगर आपकी ज्यादा एक्टिवेट है या आप अगर सूर्य नाड़ी से ज्यादा प्रभावित व्यक्ति हैं तो आप एक बहिर्मुखी व्यक्ति होंगे। आप ऐसे कार्य करना ज्यादा पसंद करेंगे जिसमें फिजिकल एफर्ट ज्यादा लगती हैं, यानी कि जिसमें शारीरिक गतिविधियां ज्यादा होती हैं, क्योंकि ये फिजिकल एनर्जी है। ऐसे में आप अच्छे एथलीट हो सकते हैं, अच्छे हार्ड वर्कर हो सकते हैं। अधिकतर जो पुलिस और सेना के जो व्यक्ति होते हैं वो सूर्य नाड़ी से प्रभावित ही व्यक्ति होते हैं। इसके अलावा आप हो सकता है कि आप कॉमर्स में आपका इंटरेस्ट हो, साइंस में आपका इंटरेस्ट इंटरेस्ट हो, मेडिकल में, मैथमेटिक्स में, गणित में आपका इंटरेस्ट हो। आप एडवोकेट, अच्छे एडवोकेट हो सकते हैं, अच्छे इंजीनियर हो सकते हैं, सीए हो सकते हैं। और जो मेल ओरिएंटेड जो जॉब्स होती हैं उसमें आपको ज्यादा आकर्षण रहेगा अगर आपके अंदर सूर्य की एनर्जी ज्यादा हुई तो। लेकिन अगर आपके अंदर ईड़ा नाड़ी यानी कि चंद्र नाड़ी की यदि एनर्जी ज्यादा हुई तो क्योंकि चंद्र नाड़ी हमारी मानसिक शक्तियों को ज्यादा रिप्रेजेंट करती है, तो आप ऐसे कार्य करना पसंद करेंगे जो आपकी मानसिक ऊर्जा से ज्यादा जुड़े हुए हैं, जो आपके विचारों से, चिंतन से, सोच विचार से, बुद्धि से ज्यादा जुड़े हुए हैं, आपकी इंटेलेक्ट से जो ज्यादा जुड़े हुए हैं, और आप थोड़ा अंतर्मुखी भी होंगे।
तो आप बुद्धिजीवी हो सकते हैं, चिंतक हो सकते हैं, फिलोसफर हो सकते हैं। इसके अलावा आप आर्ट्स में इंटरेस्ट रखेंगे, क्रिएटिविटी में इंटरेस्ट रखेंगे, आपका लिटरेचर में, साहित्य में काफी इंटरेस्ट रहेगा। आप बहुत सी क्रिएटिविटी जैसे पेंटिंग, डिजाइनिंग वगैरह इस चीजों में आपका इंटरेस्ट रहेगा। यानी कि आप फीमेल ओरिएंटेड जो जॉब्स या एक्टिविटी होती है उसमें आपका ज्यादा इंटरेस्ट रहेगा। तो ये तो हुए सूर्य नाड़ी और ईड़ा नाड़ी के दो विशेष अलग-अलग कार्य हैं। अब जो सुषुम्ना नाड़ी जिनकी ज्यादा संचालित होगी, हालांकि ये बहुत न्यूनतम तल पे होती है, ज्यादातर तो लोग 95% तो लोग ईड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी इन दो नाड़ियों में ही रहते हैं। कुछ खास किस्म के लोग कम हो, उनकी संख्या बहुत कम होती है, वो सुषुम्ना नाड़ी से संचालित रहते हैं। तो अगर सुषुम्ना नाड़ी का आपके ऊपर ज्यादा प्रभाव हुआ तो आप एक अच्छे साधक हो सकते हैं, ध्यानी हो सकते हैं, ज्ञानी हो सकते हैं, आपके अंदर आध्यात्मिक और धार्मिक अभिरुचियां हो सकती हैं, आप अच्छे ऋषि मुनि साधु संत हो सकते हैं, आप एक जागृत और सिद्ध जन भी हो सकते हैं। तो ये तो हुई अब तीन कैटेगरीज। अब आपको ये देखना है कि आपको इन तीनों में से किस कैटेगरी में जाना है। जनरली हम क्या होता है कि हम पहली दो कैटेगरी में ही होते हैं, ईड़ा और पिंगला में, लेकिन सुषुम्ना में बहुत कम लोग होते हैं। लेकिन अगर आप सुषुम्ना नाड़ी को अपना चुनाव करते हैं कि मैं अपने जीवन में अब सुषुम्ना नाड़ी के माध्यम से जीऊंगा, जिसके ऊपर आपने कम ही विचार किया होगा, तो आप देखेंगे कि ईड़ा और पिंगला तो आपको कुछ भी सफलता नहीं दे पाई जीवन के अंदर, अगर आप कंपेयर करेंगे अपनी सुषुम्ना नाड़ी से जो आपको सफलता प्राप्त होगी उससे। और हालांकि मैंने आपको बताया कि सुषुम्ना नाड़ी अगर जिस व्यक्ति की ज्यादा प्रभावी होती है तो ऐसा व्यक्ति ध्यानी ज्ञानी होता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आपको सुषुम्ना नाड़ी को जागृत करने के लिए समाज से अलग होने की जरूरत है। आप संसार में रहते हुए भी अपनी सुषुम्ना नाड़ी को जागृत कर सकते हैं और अपने सभी कार्यों को सिद्ध कर सकते हैं। अभी जनरली क्या है कि हमारी हर एक घंटे में ईड़ा नाड़ी चलती है, फिर दो चार मिनट के लिए सुषुम्ना नाड़ी चलती है, फिर एक घंटे के लिए पिंगला नाड़ी चलती है। तो बारी बारी से ज्यादा टाइम तो ईड़ा और पिंगला नाड़ी का ही हमारे चलता है। प्राकृतिक संतुलन ऐसा ही बना हुआ है। लेकिन जो योग की जो हमारी देशना है, जो अध्यात्म की जो हमारी देशना है, वो हमें ये कहता है कि आप अपनी सुषुम्ना नाड़ी के समय को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाते चले जाएं। कि अभी आपकी एक घंटे में यदि पांच मिनट सुषुम्ना चलती है तो आप इसे अपनी साधना के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा इसके टाइम को बढ़ाते चले जाएं। तो जितना आपके जीवन में सुषुम्ना नाड़ी का टाइम बढ़ता चला जाएगा, उतना आपके अंदर आपको जो सुषुम्ना का जो फल है वो आपको प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। और अगर आपको जीवन में सुषुम्ना नाड़ी आपके पूरे दिन के दौरान ज्यादा से ज्यादा अगर चलती चली जाती है तो आपको उससे संबंधित फल प्राप्त होने शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि अगर आपके जीवन में ईड़ा और पिंगला कम होती चली जाती है और सुषुम्ना का टाइम यदि बढ़ता चला जाता है, यानी कि आपकी दोनों नाक से दोनों जो श्वास की जो धाराएं हैं वो खुल के जब चलती रहती हैं अधिक से अधिक समय तक, तो इसका मतलब आपका सुषुम्ना का समय बढ़ रहा है। और अगर बढ़ता है तो उसका क्या फल आपके जीवन में आएगा, उसकी अब हम बात करते हैं। सबसे पहली बात, हाँ, हम जितनी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, सूचनाएं कलेक्ट करते हैं, ज्ञान को कलेक्ट करते हैं ईड़ा और पिंगला के माध्यम से, तो वो सारी जो इंफॉर्मेशंस हैं वो हमारे अंदर गहराई तक नहीं जाती हैं। हम सिर्फ बुद्धि तक ही सुनते हैं और सुन के भूल जाते हैं, यानी कि हमारी लाइफ में कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं आता है। हम ज्ञान तो बहुत सुन लेते हैं साधुओं से, संतों से, किताबों से, लेकिन अपने जीवन में उस, उससे बदलाव नहीं आ पाता है। क्यों नहीं आ पाता है? क्योंकि वो हमारा अनुभव नहीं बनता है। तो जब तक आप ईड़ा और पिंगला में रहेंगे तो आप जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे वो सिर्फ आपके माइंड तक सीमित रहेगी, उसका आपके जीवन पे कोई प्रभाव नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप सुषुम्ना आपकी एक्टिवेट होनी शुरू हो जाएगी तो आपका ज्ञान आपको ट्रांसफॉर्मेशन लाना शुरू कर देगा, यानी कि जो आपने सीखा है वो आप मानना शुरू कर देंगे और उसी अनुसार जीवन में आपके परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। तो सुषुम्ना का पहला लाभ ये है कि ये आपके जीवन में इंफॉर्मेशन से ट्रांसफॉर्मेशन लेके आता है। सिर्फ ज्ञान ही नहीं रहता, आपका अनुभव भी बनना शुरू हो जाता है। आपको मालूम है दूसरी बात कि हम बहुत प्रार्थना करते हैं परमात्मा से कि हमारी सहायता करे, इस अस्तित्व से कहते हैं हमारी सहायता करे, लेकिन कई बार हमारी प्रार्थनाएं पूरी नहीं हो पाती हैं। क्यों? क्योंकि जिस सोच में, हमारी जिस भी सोच, कार्य में, विचार में, इच्छा में अगर सिर्फ हमारा ही फायदा है, दूसरे का फायदा नहीं है, तो इसका मतलब हम ईड़ा और पिंगला नाड़ी से ही अभी अपना कार्य कर रहे हैं। तो इसमें हमारी अस्तित्व इतनी सहायता नहीं करता है, क्योंकि हमारा खाली हम एक स्वार्थ की बात कर रहे हैं। लेकिन यदि हमारी सोच में, हमारे कार्यों में, हमारे विचार में, हमारी इच्छाओं में सबका फायदा सम्मिलित हो तो अस्तित्व आपकी सहायता करेगा। क्यों? क्योंकि ये फिर सुषुम्ना का मार्ग है। जब आप अपना फायदा ना सोच के बाकी पूरी दुनिया का या अपने आसपास लोगों का सबका लाभ सोचते हैं, ऐसा कार्य करते हैं, तो आप सुषुम्ना नाड़ी को अपने अंदर एक्टिवेट कर रहे हैं। ऐसी सोच से आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट होनी शुरू हो जाएगी और आपकी जैसी ही सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट होगी तो अस्तित्व आपकी सहायता भी करना शुरू कर देगा। तीसरी बात, जब आपकी सुषुम्ना नाड़ी ज्यादा से ज्यादा चलनी शुरू होगी तो आपको हमेशा अच्छे लोग मिलेंगे जो आपके काम आएंगे, आपको आपके जीवन में ऊंचा उठाने में आपकी सहायता करेंगे। अगर बुरे लोग मिलेंगे भी कोई दो चार, तो वो सिर्फ इसलिए आएंगे कि ताकि आपको कोई सीख दे सकें, आपको कुछ सिखाने के लिए वो आपके जीवन में आएंगे कि आपको झटका लगे ताकि उस झटके से आप जागें और अपना जो होश है उसको संभालें और दोबारा वो गलती ना करें। तो इसलिए सुषुम्ना के जागरण का जो तीसरा लाभ है वो ये है कि आपको हमेशा अच्छे लोग मिलेंगे और आपको आपके जीवन में ऊंचा उठाने की कोशिश करेंगे। चौथी बात, ईड़ा पिंगला से हमें जो भी सफलता मिलती है वो टेम्परेरी होती है या एक लिमिट होती है उसकी। हम उसी ढर्रे में, जैसे कि आपको सरकारी नौकरी मिलेगी तो आप अपने 20-30 साल जीवन के उसी एक ढर्रे में बिताएंगे और खत्म हो जाएंगे, यानी कि उसकी एक लिमिटेशन है। लेकिन यदि आप सुषुम्ना जागृत करके उस मार्ग पर चलते हैं तो आपकी जो सफलता होगी, एक तो वो परमानेंट होगी और दूसरा उसकी कोई सीमा नहीं होगी, यानी कि आप एक विशाल सफलता के द्वार को अपने जीवन में ओपन कर सकते हैं। पांचवी बात, जब आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट होती है तो आप ईमानदारी में और प्योरिटी में जीते हैं, आप किसी प्रकार की बेईमानी वगैरह नहीं करते हैं। लेकिन जब तक आप ईड़ा पिंगला में रहते हैं और उसके मध्य में कार्य करते हैं तो आपके जीवन में बेईमानी भी रहती है, सब चीजें चलती हैं, संसार में सब चलता है। लेकिन यदि आपके सुषुम्ना नाड़ी यदि जागृत होगी तो आपकी लाइफ में ईमानदारी होगी, सज्जनता होगी, लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे, आप में प्योरिटी होगी और चाहे आपके बैंक में बैलेंस हो या ना हो तब भी आपके सारे काम पूरे होते रहेंगे। क्योंकि सुषुम्ना का मार्ग जो है वो तर्क का मार्ग नहीं है, वो सोच विचार का इतना मार्ग नहीं, वो रहस्य का मार्ग है। उसमें सिर्फ कृपा आती है, उसमें गणित नहीं चलता है, उसमें भाव चलते हैं, श्रद्धा चलती है। तो कहते हैं ना कि जिसका कोई ना हो उसका परमात्मा होता है। तो जब आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट होगी तो आपके सारे कार्य बिना आपके पैसे चाहे ना भी हो तब भी पूरे होते रहेंगे। और ऐसे चमत्कार भी हो सकते हैं कि आपके अकाउंट में पैसे अपने आप आने लग जाएंगे जब आपको कुछ कार्य को करना होगा, आपको गुप्त दान आना शुरू हो जाएगा। तो अस्तित्व बहुत रास्तों से आपकी सहायता करता है, लेकिन एक बार यदि आप उसके ऊपर ट्रस्ट रख के यदि चलना शुरू करेंगे तो। दूसरी बात, कई बार क्या होता है कि जब आप, क्योंकि मैं खुद इस चीजों को जी चुका हूं तो इसीलिए अपने अनुभव से मैं इतनी बातें भी कर पा रहा हूं। दूसरी बात क्या होती है कि कई बार यदि आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट हो जाती है, आप अध्यात्म के मार्ग पर जब चलते हैं तो आपके संसारिक सफलताएं आपसे हो सकता है शुरू शुरू में दूर जाने लग जाएं। अगर आप नौकरी करते हैं तो आपकी नौकरी छूट सकती है, अगर आप बिजनेस कर रहे थे तो आपके बिजनेस में आपको लॉस हो सकता है, तो आपको लगेगा कि ये तो बहुत उल्टा टाइम आ गया। और लेकिन होता क्या है कि उस दौरान यदि आपकी सुषुम्ना नाड़ी अगर चल रही हो, अगर आप अपनी साधना कर रहे हो, तो हो सकता है कि परमात्मा ही आपके साथ जानबूझकर ऐसा कर रहा है। क्यों कर रहा है? वो आपको लॉस क्यों दे रहा है? क्योंकि ये एक प्रकार का संक्रमण काल होता है, इसमें आपकी शक्तियों को पुनर्नियोजित करना होता है। तो जब तक आप पुराना छोड़ेंगे नहीं तो नया कैसे प्राप्त करेंगे? तो पुराने की क्योंकि अब आगे जरूरत नहीं है तो उसको आपसे छीन लिया जाता है ताकि आपको नया दिया जा सके। जैसे कई बार हमें अगर अपनी लाइफ को दोबारा शुरू करना होता है तो पुरानी जिंदगी को हमें समेटना पड़ता है। जैसे कि अगर फोन में कोई खराबी आ जाए किसी प्रकार की, तो हम उसको रीसेट करते हैं ताकि रीसेट करके हम उसे एक नए तरीके से फिर से शुरू कर सकें। ऐसे ही हमारे जीवन में भी कई बार हमारे परमात्मा इस प्रकार से हमारे हमको थोड़ा कष्ट भी देता है जाने, लेकिन वो हमें लगता है कष्ट है, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो हमारे लिए लाभदायी सिद्ध होता है। लेकिन उस दौरान मान लीजिए कि आपकी नौकरी छूट जाती है, आप मेरे से पूछेंगे तो मैं आपको कहूंगा कि ठीक है, आप ऐसा करें, अपनी सूर्य नाड़ी को एक्टिवेट करें तो आपकी नौकरी दोबारा लग जाएगी। लेकिन आपकी नौकरी तो दोबारा लग जाएगी, लेकिन आप फिर दोबारा उसी पुरानी सिस्टम में ही, डर्रे में ही फंसे रहेंगे और आगे जो आपको बड़ा कुछ मिलना था उससे आप वंचित रह जाएंगे। इसके अलावा जब सुषुम्ना नाड़ी के जागरण से जो एनर्जी आपके अंदर एक्टिवेट होगी वो प्योर एनर्जी होगी, शुद्ध ऊर्जा होगी। तो उससे क्या है, उससे जो धन भी आपकी ओर आएगा वो सफेद धन होगा, वो आप एक पवित्र आपकी कमाई होगी। लेकिन अभी हम जो ईड़ा पिंगला से जो हम काम करते हैं, व्यवसाय करते हैं, इससे हम अशुद्ध ऊर्जा भी अपनी ओर एक्टिवेट attract कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम कुछ बेईमानी भी करते हैं अपने बिजनेस में, कुछ झूठ भी बोल देते हैं, जिससे क्या कि काला धन भी हमारे जीवन में आ जाता है। तो जब आपके जीवन में काला धन आएगा तो उसके साथ बीमारियां भी आ सकती हैं, झगड़े भी आ सकते हैं, मुसीबतें भी आ सकती हैं, क्योंकि आपने जो धन आकर्षित किया है उसकी नियति ठीक नहीं थी। लेकिन जब आप सुषुम्ना को अपनी एक्टिवेट करके जब आप धन को आकर्षित करेंगे तो ऐसा धन, सफेद धन यानी कि प्योर, ऐसी मनी प्योर होती है जो अपने साथ खुशियां और समृद्धियां लेके आती है, आनंद लेके आती है, ना कि बीमारियां और झगड़े लेके आती है। अब हम बात करते हैं कि हमने इतने लाभों को तो जाना, इसकी सुषुम्ना नाड़ी के इतने महत्व को तो जाना कि इसके जागृत होने से हमारे जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, सकारात्मक परिवर्तन हो सकते हैं। लेकिन हम ऐसा क्या करें कि हमारी सुषुम्ना नाड़ी जागृत हो, यह एक्टिवेट हो, या किस प्रकार हम इससे जुड़ सकते हैं। तो उसमें पहली चीज यह है कि आपको समर्पण की भावना रखनी चाहिए। अगर यदि आप अपने लिए खुद अपना माइंड से चल रहे हैं कि मैं जीवन में ये कर दूंगा वो कर दूंगा, अपने अहंकार पे आपको बहुत ट्रस्ट है, तो फिर परमात्मा आपके लिए काम नहीं करेगा, क्योंकि आप उससे हेल्प मांग ही नहीं रहे। आपको अपने पे इतना ट्रस्ट है कि आपको परमात्मा की जरूरत ही नहीं है, तो फिर परमात्मा भी आपके लिए कार्य नहीं करेगा। तो आपको कर्ता का भाव नहीं रखना है। You have not to be a doer. आपको डूअर नहीं बनना है, आपको खुद नहीं कुछ सोचना है कि मैं ऐसे करूं वैसे करूं, करें आप अपने बुद्धि से जो भी सिस्टम है वो तो आप चलाते रहें, लेकिन पीछे ये मान के रखें कि मैं करने वाला नहीं हूं, परमात्मा करने वाला है, मैं तो सिर्फ एक माध्यम हूं। होता क्या है कि अस्तित्व ने हमारे लिए सब प्लान करके रखा होता है और जो हमने सोचा होता है उससे वो बहुत बड़ा होता है। हम तो बहुत, हमारी सोच बहुत छोटी है, हम अब ज्यादा ज्यादा अपने लिए सोचते हैं कि ये मैं कर लूं वो कर लूं, लेकिन जब परमात्मा देता है, वो टाइम आता है तो हम हैरान हो जाते हैं कि हम तो अपने बारे में इतना छोटा सोच रहे थे, जबकि परमात्मा ने तो हमारे लिए कितना बड़ा सोचा हुआ था। तो उसके हाथों में छोड़ दें, वो जैसे चलाए वैसे चलें। अब उदाहरण के लिए आपने देखा, जब छोटा बच्चा होता है उस वक्त उसकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिव रहती है, जब बच्चा बहुत छोटा होता है तो क्योंकि उसकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिव होती है तो वो अस्तित्व से जुड़ा रहता है, तो अस्तित्व उसको बड़ा करता है। आपने देखा बच्चा कैसे बड़ा हो जाता है, ठीक है हम उसका लालन पोषण करते हैं, लेकिन उसका बड़ा हो जाना छोटे से, उसमें जो रहस्यमयी कारण है वो परमात्मा का ही सहयोग है। तो आप लालच ना करें और छोटे बच्चे की तरह ही अपने आप को परमात्मा के चरणों में छोड़ के रखें। तो फिर जब आप इस प्रकार समर्पण की भावना रखेंगे तो जो भी जरूरत है आपको वो खुद ब खुद आपके जीवन में आता चला जाएगा। वो कहते हैं ना, if you work for the God, God will work for you. दूसरी बात, आप हमेशा कनेक्टेड रहें, यूनिवर्स से कनेक्टेड रहें। आप किसी ना किसी प्रकार से एग्जिस्टेंस के साथ, अस्तित्व के साथ अपना लिंक बनाकर रखें, जैसे कि ध्यान के द्वारा, मेडिटेशन के द्वारा, या ज्ञान के द्वारा, भक्ति के द्वारा, किसी भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस के आप प्रैक्टिस करें, कोई भी आध्यात्मिक साधना से आप जुड़े रहें। जब आप किसी ना किसी प्रकार से अपनी कोई स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप एग्जिस्टेंस से कनेक्टेड रहेंगे, जिससे कि आपको डेली बेस पे एनर्जी मिलती रहेगी और आप रिचार्ज होते रहेंगे और आपकी एनर्जी पॉजिटिव बनी रहेगी और आपकी सुषुम्ना नाड़ी ज्यादा से ज्यादा चलनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि अक्सर क्या होता है कि जो लोग अध्यात्म में नहीं जाते हैं तो क्यों, क्योंकि उनको फिर अस्तित्व से ऊर्जा नहीं मिलती है तो ड्रेन होने शुरू हो जाते हैं, डिप्लीट होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन जो लोग अपनी साधना में जुड़े रहते हैं तो उनको कॉस्मिक एनर्जी मिलती रहती है, जिससे कि वो रिचार्ज भी होते रहते हैं और उनकी सुषुम्ना नाड़ी भी एक्टिवेट हुई रहती है। मतलब आपको अपनी सुषुम्ना नाड़ी को कॉस्मिक एनर्जी के साथ जोड़कर रखना है। जब आप अपनी कॉस्मिक, कॉस्मिक एनर्जी के साथ अलाइनमेंट में रहेंगे तो आपकी सुषुम्ना नाड़ी जागृत होनी शुरू हो जाएगी। दूसरी बात, अगली बात की मध्य में रहें, कभी भी किसी एक्सट्रीम पे ना जाएं, किसी अति में ना जाएं। सुषुम्ना का मतलब ही है कि आपको मध्य में रहना है, ना राइट में जाना है ना लेफ्ट में जाना है। तो मध्य में कैसे रहेंगे? अवेयरनेस के साथ, साक्षी भावना के साथ। हमेशा अलर्ट रहें, जागरूक रहें, साक्षी रहें, अवेयर रहें कि आपको किसी भी एक एक्सट्रीम पे नहीं जाना है। तो जब आप दोनों एक्सट्रीम से बचे रहेंगे, दोनों अतियों से बचे रहेंगे, मध्य में रहेंगे, तो आप सुषुम्ना नाड़ी को जागृत करने की संभावना को बनाए रखेंगे, क्योंकि सुषुम्ना नाड़ी मध्य में ही स्थित है। इसके अलावा प्राकृतिक रहें, जितना हो सके अपना रहन सहन, खान पान, जीवन शैली सब नेचुरल रखें, प्राकृतिक रखें, अपना आहार शुद्ध रखें, रहन सहन शुद्ध रखें, तो भी आपकी सुषुम्ना नाड़ी जागृत होगी। और अंतिम बात, साधना करें, व्यायाम के द्वारा, योग के द्वारा, प्राणायाम के द्वारा, मंत्र जाप के द्वारा, गहरे ध्यान के द्वारा नित्य अभ्यास करें। जैसे जैसे आप अपनी इन साधना में गहरे जाएंगे, आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट होनी शुरू हो जाएगी। तो इसी के साथ मेरी बात कंप्लीट हुई। मुझे उम्मीद है आपको इन सारी बातों से कुछ आपका ज्ञानवर्धन होगा और आप इससे कुछ लाभ ले पाएंगे। धन्यवाद।